नमस्कार, मेरा नाम है shivam kumarlotusway और मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ daffodils. ये एक बहुत ही खूबसूरत पोएम है जिसे लिखा है William Wordsworth ने। सबसे पहले हम इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे। Daffodils. Daffodils एक हल्के पीले रंग का फूल होता है जिसकी आम तौर पर छह पंखुड़ियां होती हैं और जिसके बीच में एक कपनुमा आकार की आकृति होती है। इस पोएम को I wandered lonely as a cloud भी कहा गया है। यह पोएम William Wordsworth की एक सच्ची घटना पर आधारित है, जब विलियम अपनी बहन डोरोथी के साथ लेक डिस्ट्रिक्ट नाम की जगह पर घूम रहे थे। लेक डिस्ट्रिक्ट एक नेशनल पार्क है। तब वहां पर उन्होंने daffodils फूलों का एक बहुत ही सुंदर नज़ारा देखा। उस सुंदर नज़ारे को देखकर William Wordsworth ने इस कविता को लिखने के बारे में सोचा, जिसे आज हम पढ़ने जा रहे हैं। इस पोएम की शुरुआत से पहले हम William Wordsworth के बारे में जानेंगे। William Wordsworth. William Wordsworth का बर्थ हुआ था सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1770 में और इनकी मृत्यु हुई थी ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल 1850 में। William Wordsworth नेचर्स पोएट थे, यानी कि वे प्रकृति के बारे में लिखा करते थे। अब हम बात करेंगे William Wordsworth के कुछ बहुत ही फेमस नोटेबल वर्क के बारे में, जैसे Solitary Reaper, The World Is Too Much With Us, To the Cuckoo. ये इनके कुछ बहुत ही फेमस वर्क रहे। अब हम इस पोएम पर आते हैं। पोएम के एक्सप्लेनेशन से पहले हम कुछ डिफिकल्ट वर्ड देखेंगे जिससे इस पोएम को समझना बेहद आसान हो जाएगा। वेंडर्ड का मतलब होता है घूमना या फिर सैर करना। वेल्स का मतलब होता है घाटी। होस्ट का मतलब होता है मेजबान। बीनीथ का मतलब होता है नीचे की ओर। फ्लटरिंग का मतलब होता है फड़फड़ाहट या फिर संवेग। अब मैं आपको ये पोएम बेहद सरल व आसान शब्दों में एक्सप्लेन करूंगा। I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. Poet first line में कहते हैं, मैं अकेला किसी बादल की तरह सैर करता हूँ जो ऊंची घाटी और पहाड़ियों के बीच तैरता है, मंडराता है। पोएट खुद को एक बादल के रूप में देखते हैं। वे ये कहते हैं कि वे एक ऐसे बादल हैं जो अकेले हैं, लोनली है। आपने आसमान में देखा होगा, कई बार आसमान में कई सारे बादल एक साथ होते हैं, लेकिन यहाँ पर पोएट कहते हैं कि वह एक लोनली क्लाउड है, यानी कि एक ऐसा बादल जो अकेला है और वह बादल ऊंची ऊंची घाटियों, पहाड़ियों के ऊपर मंडरा रहा है, उन पर सैर कर रहा है। When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. All at once का मतलब होता है यकायक या फिर अचानक। और तभी यकायक अचानक मैंने एक भीड़ देखी सुनहरे daffodils की।
जो किसी मेजबान की तरह मेरा स्वागत कर रहे थे। अब पोइट ने daffodils के फूलों को किसी मेजबान के रूप में देखा है। मेजबान वह व्यक्ति होता है जो मेहमानों का स्वागत करता है, उनकी आवभगत करता है। जब पोइट ने बहुत सारे daffodils के फूल देखे तो उन्हें वह किसी मेजबान की तरह दिखाई दिए। Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. Daffodils के वह फूल झील के किनारे पेड़ों के नीचे थे, जो ठंडी हवा में फड़फड़ा कर नाच रहे थे। पोइट किसी ऐसी जगह पर खड़े हैं जहां पर मध्यम मध्यम हवा चल रही है और उस हवा में सभी daffodils के फूल हिलते हुए और नाचते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेंजा पर। मिल्की वे को हिंदी में आकाश गंगा कहा जाता है। मार्जिन का मतलब होता है सीमांत, सीमा या फिर हद। ग्लांस का मतलब होता है झलक या फिर प्रभा। स्प्राइटली का मतलब होता है प्रमुदित या फिर आनंदपूर्ण। Continuous as the star that shine and twinkle on the Milky Way. Poet daffodils के बारे में कहते हैं, वह निरंतर किसी तारों की तरह चमक रहे थे, मानो आकाश गंगा में तारों के समान वह जगमगा रहे हों। Daffodils के फूल पीले रंग के होते हैं, इसीलिए पोइट ने उन्हें तारों से कंपेयर किया है। जिस तरह से मिल्की वे में तारे टिमटिमाते हैं, ठीक उसी तरह से daffodils के फूलों को देखकर लग रहा था मानो हर एक फूल किसी तारे के समान जगमगा रहा हो। They stretched in never ending line along the margin of a bay. Never ending line का मतलब होता है कभी न खत्म होने वाली कतार। उन daffodils के फूलों को देखकर ऐसा लगता था मानो उनकी कतार कभी नहीं खत्म होगी, और साथ ही साथ उनके बराबर बराबर में खाड़ी की सीमा भी थी। बे को हिंदी में खाड़ी कहा जाता है। खाड़ी उस जगह को कहा जाता है जो किसी सागर या फिर महासागर को जोड़ती है। पोइट ने इन लाइन से यही बताने की कोशिश की है कि किस तरह का नज़ारा उन्होंने देखा कि एक तरफ तो फूलों की कतारें हैं और दूसरी तरफ खाड़ी की सीमा है। Ten thousand I saw at a glance, tossing their head in sprightly dance. Poet दस हजार फूलों को एक झलक के साथ देखते हैं। उन सभी फूलों को देखकर ऐसा लगता है मानो वह फूल बड़े ही आनंदपूर्ण अवस्था में अपना सर इधर से उधर टॉस करके नाच रहे हों। टेन थाउजेंड से यहाँ पर मतलब है बहुत सारे फूल, यानी कि वह फूल इतने आनंदित हैं, प्रमुदित हैं कि उन्हें देखकर ऐसा लगता है मानो वह अपने सर डोलते हुए नाच रहे हों।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेंजा पर। स्पार्कलिंग का मतलब होता है विभा या फिर झिलमिलाहट। गे शब्द का मतलब होता है आनंद या फिर प्रसन्नता। जोकंड का मतलब होता है जिंदा दिल या फिर प्रसन्न, और गेज्ड का मतलब होता है निगाह या फिर टकटकी। The waves beside them danced but they outdid the sparkling wave in glee. पास ही समुद्र की लहरें भी नाच रही थी, लेकिन वे सभी उन लहरों से भी बेहतर नाच रहे थे। पोइट ये कहते हैं कि एक तरफ तो फूल नाच रहे थे और दूसरी ओर खाड़ी में लहरें भी नाच रही थी, लेकिन फूलों को देखकर ऐसा लग रहा था मानो वह लहरों से भी अच्छा नाच रहे हों। आउटडेट का मतलब होता है उनसे भी बेहतर। इस लाइन में एक शब्द आ रहा है स्पार्कलिंग वेव। स्पार्कलिंग वेव से यहाँ पर मतलब है एक के बाद एक लहरें जब आती हैं तब वह चमकती हुई दिखाई देती हैं, क्योंकि सूरज की किरणों के कारण पानी की बूंदें और चमकती हैं। लेकिन daffodils के फूल फिर भी पूरे उल्लास के साथ उन लहरों को डांस में मात दे रहे थे। A poet could not but gaze in such a jocund company. जब इतना सुंदर नजारा कोई कवि देखेगा तो वह कर ही क्या सकता है सिवाय आनंदित और प्रमुदित होने के। जोकंड का मतलब होता है जिंदा दिल। जब आप जिंदा दिल व्यक्ति के साथ होते हैं तब आप अपने सभी गम भूल जाते हैं। पोइट ने daffodils के फूलों को एक जोकंड कंपनी कहा है, यानी उन सभी फूलों को देखकर ऐसा लग रहा था मानो वह किसी जिंदा दिल टोली के बीच आ गए हों। I gazed and gazed but little thought what wealth the show to me had brought. मैं निहारता रहा, मैं सिर्फ निहारता रहा एक छोटे से विचार को मन में लिए। मैं सोच भी नहीं सकता था कि किस तरह की दौलत इस नज़ारे के जरिए मुझ तक पहुँची है। पोइट उस नज़ारे को किसी दौलत के रूप में देखते हैं। वे कहते हैं कि उन्हें इस बात का अंदाज़ा भी नहीं है कि जिस नज़ारे को वह देख रहे हैं वो उनके लिए कितनी बड़ी दौलत लेकर आया है। यहाँ पर the show से मतलब है फूलों की प्रदर्शनी से। फूलों की प्रदर्शनी को देखकर यही विचार पोएट के मन में उठ रहे हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। For often when on my couch I lie in vacant और इन पेंसिव मूड। वेकेंट शब्द का मतलब होता है विचारहीन। फ्लैश शब्द का मतलब होता है दमक, दीप्ति या फिर प्रकाश। सॉलिट्यूड का मतलब होता है एकांकीपन या फिर अकेलापन। प्लेजर का मतलब होता है मजा या फिर आमोदजनक, और इनवर्ट का मतलब होता है आंतरिक। पोइट ये कहते हैं कि जब वह अपने आरामदायक सोफे पर लेटते हैं और जब उनके मन में कोई विचार नहीं होता, या फिर वह जब चिंताग्रस्त होते हैं या किसी विषय के बारे में एकदम तल्लीन होते हैं, तब they flash upon that inward eye, तब एक चमक के साथ उन्हें अपनी आंतरिक दृष्टि में, अपने अंतर्मन में उन्हें वह फूलों का दृश्य दिखाई पड़ता है। पोइट daffodils के दृश्य को इतना करीब पाते हैं कि जब उनके दिमाग में कुछ भी नहीं चलता तब भी वह उन फूलों के बारे में सोचते हैं, या फिर जब वह बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और अपने काउच पर आराम करते हैं तब भी उनके दिमाग में वह फूलों के दृश्य घूमते हैं और उन्हें उनके अंतर्मन में वही सब दिखाई देता है। Which is the bliss of solitude, जिसे पोइट ने कहा है कि यही तो एकांत का आनंद है। जब हम अकेले होते हैं तब या तो हमारा दिमाग बहुत घूमता है या फिर एकदम शांत हो जाता है। पोइट ये कहते हैं इन दोनों ही अवस्था में वह उन फूलों के दृश्य के बारे में सोचते हैं और वह उस अकेलेपन में भी उस नज़ारे को बार-बार देखते हैं, याद करते हैं, जिसे याद करने पर उन्हें परमानंद महसूस होता है। And then my heart with pleasure fills and dance with the daffodils. यहाँ पर फिल्स और daffodils में राइम किया गया है। पोइट ये कहते हैं कि उस परमानंद अवस्था में उनका दिल खुशी से भर जाता है और उनका दिल daffodils के साथ नाचने लग जाता है। यानी कि वह नज़ारा कितना सुंदर होगा कि पोइट जब उस नज़ारे के बारे में सोचते भी हैं तब उनका दिल खुशी से भर जाता है। नेचर का इतना बेहतरीन वर्णन शायद ही कोई और पोइट कर सकता था। दोस्तों, ये थी पूरी पोयम। आशा करता हूँ आपको ये पोयम आसानी से समझ में आई होगी। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने आसपास सफाई बनाए रखें, एक पेड़ ज़रूर लगाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।